भारत ने पीली मटर के ड्यूटी फ्री इंपोर्ट की समय सीमा को दो महीने के लिए और बढ़ा दिया है और अब यह समय सीमा दिसंबर 2024 तक लागू रहेगी। पीली मटर पर ड्यूटी पहली बार नवंबर 2017 में लागू की गई थी और उस समय इसे 50 प्रतिशत तय किया गया था। भारत मुख्य तौर पर कनाडा और रूस से पीली मटर का आयात करता है। हालांकि सभी आयातों को ऑनलाइन इंपोर्ट मॉनिटरिंग सिस्टम के तहत रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। यह पंजीकरण उन शिपमेंट पर लागू होता है जहां 31 दिसंबर 2024 को या उससे पहले बिल ऑफ लैडिंग जारी किया गया है। विदेश व्यापार महानिदेशालय डीजीएफटी ने एक अधिसूचना में कहा है, पीले मटर का आयात एमआईपी शर्त के बिना और बंदरगाह प्रतिबंध के बिना मुफ्त है, जो ऑनलाइन इंपोर्ट मॉनिटरिंग सिस्टम के तहत रजिस्ट्रेशन के अधीन है। सभी आयात खेपों के लिए तत्काल प्रभाव से जहां bill of lading ship on board 31 दिसंबर 2024 को या उससे पहले जारी किया गया है। केंद्र सरकार की तरफ से दिसंबर 2023 की शुरुआत में एक फैसले के तहत मार्च 2024 तक पीली मटर के ड्यूटी फ्री इंपोर्ट की मंजूरी दी थी। इसे बाद में अप्रैल, फिर जून और बाद में अक्टूबर तक बढ़ा दिया गया था। सरकार की यह फैसला दाल की कीमतों को नियंत्रित रखने के कदम के तहत था। भारत दालों का एक बड़ा उपभोक्ता और उत्पादक है, लेकिन फिर भी अपनी खपत की जरूरतों का एक हिस्सा आयात के जरिए से पूरा करता है। भारत मुख्य तौर पर चना, मसूर, उड़द, काबुली चना और अरहर दालों का उपभोग करता है। साल 2023 से 24 में दालों का आयात करीब दोगुना होकर 3.74 बिलियन अमरीकी डॉलर तक पहुंच गया था। Bureau report, Market Times TV.